ये हिंदी क्लास सिक्स्थ वसंत का पाठ छः पार नज़र की। तो देखो इसको शुरू करते हैं। वह एक सुरंगनामा रास्ता था। आम आदमी के लिए इस रास्ते से होते हुए जाने की मनाही थी, लेकिन छोटू ने एक दिन अपने पापा का सिक्योरिटी पास लिया और जब पहुँचा सुरंग में, फिर क्या हुआ देखो। अब इस स्टोरी को आप कह सकते हो मतलब देखो क्या कहूँ, क्योंकि इसमें बताया है कि छोटू जो था वो मंगल ग्रह पर रहता था और ये दिखता ऐसे था, मतलब एलियन और टाइप है ना। तो एक तरीके से हमको यूनिवर्स के बारे में बताई है, थोड़ा बहुत मतलब उससे रिलेटेड है, तो हम देखते हैं इसे। तो यहाँ पे लिखा है कि वो एक सुरंग थी, वहाँ पे आम लोगों को जाना मना था, लेकिन छोटू ने अपने पापा को सिक्योरिटी पास लिया और वहाँ पे चला गया। फिर क्या हुआ, छोटू कितनी बार कहा है तुमसे कि उस तरफ मत जाया करो, उसके पापा ने कहा। फिर पापा क्यों जाते हो उस तरह उस तरफ रोज रोज, छोटू ने पूछा। पापा को काम पर जाना होता है, इस तरीके से, ठीक है। सॉरी, ये उसके पापा ने नहीं, उसकी मम्मी ने पूछा, ठीक है। रोज़ाना यही वार्तालाप हुआ करता था छोटू की माँ और छोटू के बीच। उस तरफ एक सुरंग सुरंगनुमा रास्ता था और छोटू के पापा इसी सुरंग से होते हुए काम पर जाते थे। आम आदमी के लिए इस रास्ते से जाना की मनाही थी। चंद चुनिंदा लोग ही इस रास्ते सुरंग नुमा रास्ते का इस्तेमाल कर सकते थे और छोटू के पापा इन्हीं चुनिंदा लोगों में से एक थे, है ना। मतलब कुछ ही लोग उस सुरंग में से जा सकते थे, उसके पापा भी उन्हीं में से एक थे। आज छुट्टी थी, छोटू के पापा घर पर ही आराम फरमा रहे थे। नज़र बचाकर छोटू छिपे चोरी छुपे छोटू के पापा का सिक्योरिटी पास हथिया ली हथिया ही लिया और चल दिया सुरंग की तरफ, है ना। फिर से उसने पास लिया। अब वैसे तो उनकी पूरी कॉलोनी ही ज़मीन के नीचे बसी थी, उनकी पूरी जितनी भी लोग वहाँ रहते थे, है ना, मतलब जिस जिस तरफ वो रहते थे, जैसे हम रहते हैं उस एरिए में समझ लो जितने भी लोग रहते थे छोटू के घर के पास, वो सब ज़मीन के नीचे ही रहते थे। यहाँ तो सुरंग नुमा रास्ता था, ठीक है। अंदर दिए जल रहे थे। प्रवेश करने से पहले एक बंद दरवाजे का सामना करना पड़ा था। अब जब छोटू जाता है तो वो हमें बताता है, दरवाजे में एक खांचा बना हुआ तो छोटू ने खांचे में कार्ड डाला, तुरंत दरवाज़ा खुल गया, है ना। मतलब ऐसा बना रहता है ना कोई भी गेट में कि आप अपना पहले पिन डालो उसके बाद आप आगे जाओगे, इस तरीके से। छोटू ने एक सुरंग में प्रवेश किया। फिर अंदर वाले खांचे में सिक्योरिटी पास आ पहुँचा था, उसे उठा लिया। कार्ड उठाते ही दरवाज़ा बंद हो गया। छोटू ने तरफ चारों तरफ नज़र दौड़ाई। सुरंगनुमा रास्ता वह ऊपर की तरफ जाता था, यानी ज़मीन के ऊपर का सफ़र कर आने का <clears throat> मौका उसे मिल रहा था। फिर <clears throat> मगर कहाँ, मौका हाथ लगते ही फिसल गए। सुरंग में जगह जगह लगाए निरीक्षक यंत्रों की जानकारी छोटू को नहीं थी, मगर छोटू के प्रवेश करते ही पहले निरीक्षक यंत्र में संदेहास्पद स्थिति दर्शाने वाली हरकत हुई। तो देखो, उसको मौका मिल गया था सुरंग में जाने का, वो जा ही रहा था, लेकिन वहाँ पे निरीक्षक यंत्र मतलब देखने वाले आप कैमरा बोल सकते हो या वो मशीन्स लगी थी। जैसे ही छोटू अंदर गया, वो गेट खोल के उन सबको पता चल गया कि कोई तो अंदर है। फिर इतने छोटे कद का व्यक्ति सुरंग में कैसे आया, लोग सोच रहे थे। दूसरे निरीक्षक यंत्र ने तुरंत छोटू की तस्वीर खींच ली थी। किसी एक निरीक्षण केंद्र में इस तस्वीर की जाँच की गई और खतरे की सूचना दी गई। इस सारी गतिविधियों से अनजान छोटू जो है वह आगे बढ़ रहा था। तभी जाने कहाँ से सिपाही दौड़े चले आए, छोटू को पकड़कर घर वापस छोड़ दिया। घर पर छोटू माँ मतलब घर पर माँ छोटू का इंतज़ार कर रही थी। बस छोटू की खैरियत नहीं थी। अब छोटू के पापा ना होते तो छोटू का बचना मुश्किल था, क्योंकि उसे मम्मी उसके अच्छे से पिटाई करती। फिर छोड़ो भी तो फिर देखो, छोड़ो भी, मैं ऐसे समझा दूँगा, उसके पापा ने कहा, ठीक है। फिर यह गलती वो कभी नहीं करेगा। पापा ने छोटू को बचा लिया। बाल फिर छोटू मैं देखो क्या है, बोले, छोटू मैं जहाँ काम करता हूँ ना, वहाँ क्षेत्र ज़मीन से ऊपर है, मतलब वो ज़मीन के ऊपर है। आम आदमी वहाँ नहीं जा सकता क्योंकि वहाँ के माहौल में जिया नहीं जा सकता। जैसे अगर आप अर्थ के बाहर जाओगे तो हमको ऑक्सीजन नहीं आती, क्योंकि ऑक्सीजन सिर्फ अर्थ पे बाहर के उसमें नहीं है। और ग्रेविटी भी तो होनी चाहिए। अर्थ की ग्रेविटेशनल फोर्स कैसी है, जो हमको नीचे की तरफ फॉल डाउन करती है, बट बाकी जगहों की नहीं होती है, है ना। तो <clears throat> वहाँ पर स्पेस सूट का और अलग अलग चीज़ों का यूज़ करता है, यही वो उसके पापा से समझाता है। तो छोटू पूछता है, तो फिर आप कैसे जाते हो? छोटू का सवाल लिजामी था, है ना, मतलब सही पूछने वाला था। मैं वहाँ एक ख़ास किस्म का स्पेस सूट पहनकर जाता हूँ, ऐसा उन्होंने कहा। इस स्पेस सूट से मुझे ऑक्सीजन मिलती है जिससे मैं सांस ले सकता हूँ। इस स्पेस सूट की वजह से बाहर की ठंड से मैं अपने आप को बचा सकता हूँ। ख़ास किस्म के जूते की वजह से ज़मीन के ऊपर मेरा चलना मुमकिन होता है। ज़मीन के ऊपर चलने फिरने के लिए हमें एक विशेष प्रकार का प्रशिक्षण दिया जाता है, वो उसे समझाता है। फिर छोटू पूछता है, छोटू सुन रहा था। पापा आगे बताते बताने लगे, एक समय था जब अपने मंगल ग्रह पर सभी लोग ज़मीन के ऊपर ही रहते थे। तो ये बात ऐसा मतलब देखो हमको पार्ट में बताया कि ये बात कहाँ की है, मंगल ग्रह की है, ठीक है। जब अपने मंगल ग्रह पर सभी लोग ज़मीन के ऊपर ही रहते थे, मतलब मंगल ग्रह के अभी लोग कहाँ रह रहे हैं, नीचे रह रहे हैं। उसके पापा उसे बताते कि एक टाइम ऐसा भी था जब लोग इसके ऊपर भी रहते थे।
जैसे हम सुनते हैं कि हिस्ट्री अगर हम पढ़ते हैं तो मतलब पढ़ते ही होंगे। जैसे अगर हम हिस्ट्री पढ़ते हैं तो हमने क्या देखा जैसे स्टार्टिंग के टाइम पर मोहनजोदारो था, ठीक है? तो उन लोगों ने किस तरीके से रहे थे? हमारे आज के टाइम का रहने का तरीका और उनके रहने का तरीका कितना अलग है है ना? तो यहीं पे यही चीज़ उन लोगों को उसको समझा रहे हैं वो। फिर बगैर किसी तरह के यंत्रों की मदद के, बगैर किसी खास किस्म के पोशाक के हमें पुरखे ज़मीन के ऊपर रहा करते थे हमारे पुरखे, है ना? तो कहते हैं कोई भी खास किस्म के पोशाक के, किसी के भी हमारे पुरखे जो थे मतलब पूर्वज हम बोल सकते हैं, वो ज़मीन के ऊपर रहते थे। लेकिन धीरे धीरे वातावरण में परिवर्तन आने लगा। कई तरह के जीव धरती पर पर आ, रहा करते थे। धीरे धीरे यहाँ पे इनसे बोला मतलब उसको बोल रहे हैं कि हमारे रहने के तरीके में परिवर्तन आ गया क्योंकि कई तरह के जीव जो थे वो धरती पर रहते थे। एक के बाद सब मरने लगे थे। इस परिवर्तन के जन्म सूर्य में हुआ परिवर्तन। इस कारण काय में परिवर्तन हुआ सूर्य में। सूर्य से हमें रोशनी मिलती है, ठीक है। उष्णता मिलती है, एनर्जी मिलती है। इन्हीं तत्वों से जीवों का पोषण होता है। मतलब देखो कितने प्लैनेट्स है, बस खासकर जो एस्ट्रॉयड बेल्ट के बाहर है उन पे थोड़ी बहुत धूप जाती है, बट उसके अंदर जितने भी है उन सबको तो धूप जो है वो अच्छे से मिलती है सूर्य की, है ना। अब सनरेजेस जो है और उनसे हमको क्या मिलती है एनर्जी, जैसे हम सोलार पैनल का यूज़ करते हैं वो भी तो उसी से करते हैं ना। फिर है, फिर कहाँ पे क्या है, हम्म हम्म। सूरज में, हाँ तो देखो सूरज में परिवर्तन होते ही प्राकृतिक का संतुलन बिगड़ गया। अब सूरज में अगर बदलाव आएगा, एक तरीके से क्या है, फैमिली टाइप के है, सब सन के है सबसे बीच में, बाकी उसके ग्रह जो है चक्कर लगाते हैं। अगर सूरज में कुछ होगा तो इम्पैक्ट तो बाकी फैमिली मेम्बर्स पे भी पड़ेगा ना, ठीक है। तो इसी तरीके से यह है। कहाँ थे हम, हम्म। प्रकृति के बदलते हुए का रूप सामने करने में यहाँ के पशु पक्षी पेड़ पौधे अन्य जीव अक्षम साबित हुए। केवल हमारे पूर्वजों ने इस स्थिति का सामना किया। तो वो कहते हैं कि अब फिर मंगल ग्रह पर जब ऐसा हुआ तो पशु पक्षी पेड़ पौधे जितने भी जीव थे उन सब का क्या हो गया, अक्षम हो गया, मतलब उनको मतलब बहुत नुकसान हुआ। और जो इन लोगों के पूर्वज थे जिन्होंने उस स्थिति का सामना किया होगा वही बचे थे। अपने तकनीकी ज्ञान के आधार पर हमने ज़मीन के नीचे अपना घर बना लिया, ठीक है। हमारी टेक्नोलॉजी का जो नॉलेज होता है उसके आधार पर हम लोगों ने ज़मीन के नीचे घर बना लिए। ज़मीन के ऊपर लगे विभिन्न यंत्रों के सहारे हम सूर्य शक्ति, सूरज की रोशनी और गर्मी का इस्तेमाल करते आ रहे हैं। ज़मीन के ऊपर जितने भी विभिन्न यंत्र लगे हैं सूर्य शक्ति के सहारे हम उसकी रोशनी के और गर्मी के इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, उन्हीं यंत्रों के सहारे हम यहाँ ज़मीन के नीचे जी रहे हैं। यंत्र सुचारू रूप से चलते रहे इसके लिए बड़ी सतर्कता बरतनी है।
मुझे जैसे कुछ चुनिंदा लोग इन्हीं यंत्रों का ध्यान रखते हैं। फिर वो उसे बताते हैं कि वो किन यंत्रों का जो है ख्याल रखते हैं। बड़ा हो जाऊँगा तो मैं भी यही काम करूँगा, छोटू ने अपनी मंशा ज़ाहिर की। बिल्कुल, मगर उसके लिए खूब पढ़ना होगा, उसकी मम्मी और उसके पापा की बात सुननी होगी, माँ ने उसकी मतलब उसकी मम्मी ने ऐसा बीच में कहा। दूसरे दिन छोटू के पापा काम पर चले जाते। देखो तो कंट्रोल रूम का वातावरण बदला बदला सा था। शिफ्ट ख़त्म कर घर जा रहे स्टाफ के प्रमुख ने टीवी स्क्रीन की तरफ इशारा किया। स्क्रीन पर एक बिंदु झलक रही थी। वह बताने लगा, कोई यहाँ कोई आसमान का तारा नहीं है, क्योंकि कंप्यूटर से पता चल रहा है कि यह अपनी जगह अडिग नहीं रहा है। पिछले कुछ घंटों के दौरान इसने अपनी जगह बदली है। कंप्यूटर के अनुसार यह हमारी धरती की तरफ बढ़ता जा रहा है। तो देखो, दूसरे दिन जब वो काम पे जाते तो वातावरण वहाँ का जो <clears throat> environment है वो उनको बदला बदला सा लगता है। शिफ्ट ख़त्म कर घर जा रहे स्टाफ जो, जो थे उनकी प्रमुख टीवी की तरफ इशारा करते हुए स्क्रीन पर एक बिंदु झलक रही थी। वो बताने लगे कि आसमान का कोई तारा नहीं है, लेकिन ऐसी कोई चीज़ है जो हमारी जो यहाँ धरती की तरफ तरफ बढ़ता जा रहा है है ना? मतलब आ रहा है उनके पास में धरती से। ये अंतरिक्ष यान तो नहीं है, है ना? मतलब स्पेसशिप तो नहीं है। फिर छोटू के पापा ने अपना संदेह प्रकट किया, संदेह हमें भी है, आप इस पर बराबर ध्यान रखिएगा। ऐसा उन्होंने कहा। छोटू के पापा सोच में डूब गए, क्या सचमुच अंतरिक्ष यान होगा, कहाँ से आ रहा होगा? ऐसा वो बोलते हैं। सौर मंडल में हमारी धरती के अलावा और कौन और कौन से ग्रह पर जीवों का अस्तित्व होगा? तो यहाँ पे वो कहते हैं कि क्या होगा कि सौरमंडल में हमारी धरती के अलावा कौन सा ग्रह जीवों का अस्तित्व होगा, कैसा हो सकता है? और और अगर होगा भी तो क्या इसकी प्रगति का कर चुका होगा कि अंतरिक्ष यान छोड़ सके? कि वैसे तो हमारे पूर्वजों ने भी अंतरिक्ष यान उपग्रहों का उपयोग किया था, मगर अब हमारे लिए यह असंभव है। उसके लिए आवश्यक मात्रा में ऊर्जा तो हो, काश इस नए मेहमान को नज़दीक से देखा जा सके। हाँ, अगर वह इसी तरफ आ रहा होगा तब तो संभव हो सकेगा। देखते हैं, ऐसा वो बोलता है। फिर अब अंतरिक्ष यान से एक यांत्रिक हाथ बाहर निकलता है। हर पल उसकी लंबाई बढ़ती जा रही थी। छोटू के पापा ने अवलोकन जारी रखा। कॉलोनी की संबंधित समिति की सभा बुलाई गई। अध्यक्ष भाषण दे रहे थे कि हाल ही में मिली जानकारी से पता चलता है कि दो अंतरिक्ष यान हमारे मंगल ग्रह की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। इनमें से एक अंतरिक्ष यान हमारे गिर्द चक्कर काट रहा है और कंप्यूटर के अनुसार अंतरिक्ष यान नज़दीक के ही किसी ग्रह में से छोड़े गए हैं, है ना? ऐसी हालात में हमें क्या करना चाहिए? इसकी कोई सुनिश्चित योजना बन बनाना ज़रूरी है, बनानी ज़रूरी है। नंबर एक, आपका क्या ख्याल है? ठीक है, तो वो एक नंबर एक से पूछते हैं।
कॉलोनी की सुरक्षा की पूरी ज़िम्मेदारी नंबर एक पे थी, ठीक है। उन्होंने कुछ कागज़ समेटते हुए बोलना आरंभ किया, इन दोनों अंतरिक्ष यानों को जलाकर खाक कर देने की क्षमता हम रखते हैं, मगर इससे हम कोई जानकारी हासिल नहीं होगी। अंतरिक्ष यान बेकार कर ज़मीन पर उतरने को मजबूर कर देने वाले यंत्र हमारे पास नहीं है। तो फिर वो कहता है, जो नंबर वन है, कि हम इनको क्या बोलते जला दे, इतनी शक्ति हमारे पास है, बट हमको इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा और हमारे पास ये पावर भी नहीं है कि हम कुछ ऐसा करें कि उससे हमारे ग्रह पर उतरने के लिए वो मजबूर हो जाए। हालाँकि अगर ये आंतरिक यान खुद ब खुद ज़मीन पर उतरते हैं तो उन्हें बे बेकार कर देने की क्षमता हम में अवश्य है। मेरी जानकारी के अनुसार इन अंतरिक्ष यानों में सिर्फ़ यंत्र है, किसी तरह के जीव इसमें सवार नहीं है। फिर वो कहते हैं कि अगर ये खुद ब खुद उतर जाए तो तो ठीक है, लेकिन और हाँ वो कहते हैं कि इसमें कोई भी जीव जो है मतलब जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो नहीं है। फिर नंबर नंबर एक की बात उनको सही लगती है, ठीक है। कहाँ थे हम? हम्म नंबर एक की बात उनको सही लगती है। नंबर दो एक वैज्ञानिक थे, वो बोले, हालाँकि यंत्रों का बेकार कर देने में भी खतरा होता है, इनके बेकार होते दूसरे ग्रहों के लोग हमारे बारे में जान जाएँगे, इसलिए मेरी राय है कि सिर्फ़ हमें अवलोकन करते रहना चाहिए, ऐसा वो बोलते हैं। फिर जहाँ तक हो सके अपने अस्तित्व को छिपाए ही रखना चाहिए। मतलब ये लोग कोई को पता नहीं चलने देना चाह रहे थे कि इनकी प्लेनेट पे भी लोग रहते हैं, क्योंकि हो सकता है कि जिन लोगों ने अंतरिक्ष यान भेजे हुए कल को इन, इनसे भी बड़े सक्षम अंतरिक्ष यान भेजे। हमें यहाँ का प्रबंध कुछ इस तरह रखना चाहिए जैसे इन यंत्रों को यह गलतफहमी होगी ज़मीन पर कोई भी चीज़ महत्वपूर्ण नहीं है जिससे वे लाभ उठा सके। अध्यक्ष महोदय से मैं दरखास्त करता हूँ कि इस तरह का प्रबंध हमारे यहाँ किया जाए। नंबर तीन सामाजिक व्यवस्था का काम देखते थे। उनकी बात देखो, उनकी बात के जवाब में अध्यक्ष कुछ बोलते ही जा रहे थे कि फ़ोन की घंटी बजी। अध्यक्ष ने क्या चोंगा उठाया। एक मिनट बाद संभव सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा, भाइयों, अंतरिक्ष यान क्रमांक एक हमारी ज़मीन पर उतर चुका है। मतलब दो थे तो उन्होंने क्रमांक एक और क्रमांक दो नाम रख दिया होगा। वह छोट वह दिन छोटू के लिए बड़े ही महत्वपूर्ण दिन था। पापा उसे कंट्रोल रूम देखो, पापा उसे कंट्रोल रूम में ले ले गए थे। यहाँ से अंतरिक्ष यान क्रमांक एक का साफ़ नज़र आ रहा था। कैसा अजीब लग रहा है, इसके अंदर क्या होगा पापा? छोटू पूछता है। अभी यह नहीं बताया जा सकता, दूर से ही उसका निरीक्षण जारी है। उस पर बराबर हमारा ध्यान है, उस उसके हर अंग पर हमारा नियंत्रण है। वक्त आने पर हम अगला कदम उठाएँगे, छोटू के पापा ने बताया। उन्होंने छोटू के कन, कन कंसोल दिखाया जिस पर कई बटन थी, ठीक है। इस तरीके से देखो ये छोटू है और ओके। अब अंतरिक्ष यान से एक यांत्रिक हाथ बाहर निकला, जैसे ये देखो यहाँ पे बताया है पिक्चर में, ये ये जो है ना, ये हाथ बाहर निकला। फिर हर पल उसकी लंबाई बढ़ती जा रही थी, पर शायद ज़मीन पर पहुंचकर मिट्टी लेकर लेना चाहता था, मतलब वो ज़मीन से मिट्टी लेना चाहता था। सब लोग स्क्रीन पर दिखाई दे रहे थे, अंतरिक्ष यान की इस हरकत को ध्यान दे देख से रहे थे, सिवा एक के उसका ध्यान नहीं और कहीं तो छोटू का ध्यान था कंट्रोल पैनल पर, कंट्रोल नहीं कौन कंसोल पैनल पर। अब छोटू के पापा उसे दिखाने तो वो लाए थे, बट उसका ध्यान कहाँ पे था, कंसोल पैनल पर। कंसोल का एक बटन दबाने की इच्छा को वह रोक नहीं पाया, है ना। वह लाल लाल बटन उसे बरबस अपनी तरफ खींच रही थी और सहा सहसा खतरे की घंटी बजी। सबकी निगाहें कंसोल की तरफ मुड़ी। पापा ने छोटू को अपनी तरफ खींचते हुए एक झापर झापर रसीद कर दिया, है ना, उसको वहीं चाटा पड़ गया और लाल बटन को पूर्व स्थिति में ले जा गया। मगर उस तरफ अब अंतरिक्ष के यांत्रिक हाथ की हरकत सहसा रुक गई, यंत्र बेकार हो गया था। उधर पृथ्वी पर national एसो aeronautics and space administration NASA द्वारा प्रस्ताव व्यक्तित्व ने सबका ध्यान अपनी तरफ आकर्षित कर लिया था, ठीक है। मंगल की धरती पर उतरा हुआ अंतरिक्ष यान वाइकिंग अपना निर्धारित कार्य कर रहा था। हालाँकि किसी अज्ञात कारणवश अंतरिक्ष यान का यांत्रिक हाथ बेकार हो गया है। मतलब अब यहाँ पे ये बोल क्या रहे हैं कि ये जो आया था ये कहाँ से आया था, पृथ्वी से आया था, नासा से, ठीक है। फिर मतलब ऐसा न्यूज़ में बताता है कि मंगल की धरती पर अंतरिक्ष यान जो है, ठीक है, वो जाता है धरती से, लेकिन किसी कारणवश वो जो है वो हाथ बेकार हो जाता है। नासा के तकनीशियन इस बारे में जांच कर रहे थे तथा इस यांत्रिक हाथ को दुरुस्त करने के प्रयास भी जारी थे। इसके कुछ ही दिनों बाद पृथ्वी के सभी प्रमुख अखबारों में छपा नासा नासा के तकनीशियनों को रिमोट कंट्रोल के सहारे वाइकिंग के दुरुस्त करने में सफलता मिली है। यांत्रिक हाथ में अब मंगल की मिट्टी के विभिन्न नमूने इकट्ठे करने का काम आरंभ कर दिया है। पृथ्वी के वैज्ञानिक मंगल की इस मिट्टी पर अध्ययन के लिए बड़े उत्सुक थे। उन्हें उम्मीद थी कि इस मिट्टी के अध्ययन से इस बात का पता लगाया जा सकता है कि क्या मंगल ग्रह पर पृथ्वी की ही तरह जीव सृष्टि का अस्तित्व है। यह प्रश्न आज भी एक रहस्य है। तो बाद में बताया है कि न्यूज़ में ये खबर जाती है कि वो जो आया था कहाँ से आया था, पृथ्वी से आया था, नासा से।
उस टाइम पर कब भले ही काम रुक गया था क्योंकि छोटू ने वो कौंसल पैनल दबा दिया था, बट बाद में मंगल की धरती से हम लोग क्या लेके आए, मिट्टी लेकर आए। पृथ्वी के वैज्ञानिक जो थे मंगल की इस मिट्टी का अध्ययन करते हुए बड़े उत्सुक थे और इस बात का पता लगाया, लगाना चाह रहे थे कि, कि पृथ्वी के संग मंगल पे भी जीव है, ये प्रश्न आज भी एक रहस्य है। जयंत विष्णु नार्लिकर ने लिखी है, मराठी से अनुवाद किया है रेखा देशपांडे ने। तो यहाँ पे कंप्लीट हो गई। स्टोरी पढ़ के ऐसा लग रहा होगा कि शायद टफ हो, बट इसके क्वेश्चन आंसर बहुत इजी है। जैसे देखो, रीड आउट करके ही बता देती हूँ। छोटू का परिवार कहाँ रहता था? मंगल ग्रह पर। छोटू को जो जान, सुरंग में जाने की इजाज़त क्यों नहीं थी, है ना? क्योंकि वो थोड़ी मतलब वो बच्चे नहीं जा सकते। पहली बार में ही तो जाके उसने काम कर दिया था। कंट्रोल रूम पर जाकर छोटू ने क्या हरकत की थी, ये भी बता सकते हो। इस कहानी के अनुसार मंगल ग्रह पर कभी आम जनजीवन था, सब नष्ट कैसे हो गया, ये उसके पापा ने बताया था। ये आ सकता है कहानी में अंतरिक्ष यान को किसने भेजा था और क्यों भेजा था, है ना? ये भी हम बता सकते हैं। धरती से आया था नासा, मतलब नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन अजनबी से निपटने के कौन से तरीके सुझा रहे थे, उन्होंने क्या बताया था, ये हम बता सकते हैं, है ना? बस इतना ही क्वेश्चन आंसर है। Thank you.